नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा विषय है, हमारा सब्जेक्ट है MBBS in Croatia, European Union की फुल फ्लेज कंट्री है, इसके बारे में हमारी डिस्कशन रहेगी। यूरोपियन कंट्री या मैं शेंगन कंट्री में MBBS वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में बार बार रिकमेंड करता हूँ कि वहाँ से करें। उससे क्या बेनिफिट है, एक तो यूरोप एक कंटिनेंट है कंप्लीट, वहाँ पर आपको कंप्लीट यूरोप के कंटिनेंट में सेटलमेंट के ऑप्शन मिल सकते हैं, वहाँ पर लाइसेंस ले सकते हैं, एज ए डॉक्टर प्रैक्टिस कर सकते हैं। जिनका ड्रीम जर्मनी में जाके सेटल होने का है उनके लिए this is the easiest way to enter in German by doing the MBBS in any of the European country. बस लैंग्वेज टेस्ट आपको ज़रूर सी वन तक क्लियर करना पड़ेगा। This is the another benefit. Third benefit क्या है कि पेलेब जो एग्ज़ाम है ये यूके में चलता है, वो भी एग्जम्प्टेड है। अगर आप शेंगन की या यूरोपियन कंट्रीज़ की आ, किसी भी कंट्री से आ, किसी भी पब्लिक यूनिवर्सिटी से MBBS करते हैं, this is the another benefit. और अनदर बेनिफिट क्या है कि कल आपके पेरेंट्स ने भी फॉरेन में, जिनका ड्रीम रहता है कि हम बच्चों के साथ फॉरेन में सेटल हो जाएं, वो भी यूरोपियन कंट्री, यूरोप के कंटिनेंट में जाकर सेटल हो सकते हैं। वर्ल्ड में सेवन कंटिनेंट है, आप गूगल में डालिए, उनमें से पूछिए which is the best continent in the world, तो आपको यूरोप का कंटिनेंट नंबर वन मिलेगा। चाहे आप लिविंग पर्पज़ के लिए लेकर चलें, चाहे आप ब्यूटीफुल को लेकर चलें, तो आपको यूरोप का कंटिनेंट मिलेगा। आज की जो हमारी वीडियो है वो स्पेशली क्रोएशिया के ऊपर है। यूरोप में बजट बहुत इंपॉर्टेंट है और आप कितने सीरियस है टुवर्ड्स your study, वो भी बहुत सीरियस है। ऐसा नहीं है नालायक स्टूडेंट है जाकर पढ़ना नहीं है, वहाँ जाके ऐशे करनी है, नाइट क्लबों में जाना है, तो फिर मैं नेवर एवर रिकमेंड करता हूँ। फिर तो मैं कहूँगा कि इंडिया से नर्सिंग नर्सिंग कर लें। जो बच्चे ये छोटी छोटी कंट्रीज़ में जाते हैं उनसे तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप जाकर किसी शेंगन या यूरोपियन कंट्री से नर्सिंग भी कर लेते हैं तो तब भी आपको अच्छी सैलरी और अच्छे पैकेजेस मिल सकते हैं। हमारे पास प्लस पॉइंट क्या है, अगर आपने नर्सिंग इंग्लिश में करनी है, फ्रेंच में करनी है या जर्मन लैंग्वेज में करनी है, तो वो भी ऑप्शंस हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं शेंगन कंट्री या यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर, ताकि वहाँ की नर्सिंग या वहाँ की MBBS आइदर आपने इंग्लिश या फ्रेंच या जर्मन लैंग्वेज में की है तो फर्दर आप फ्रांस में या जर्मन में सेटल होना चाहते हैं या कनाडा के अंदर जाके सेटल होना चाहते हैं, जिन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज से कोई भी मेडिकल का प्रोग्राम किया होता है, तो इवन फ्रेंच के आपको एक्स्ट्रा पॉइंट मिलते हैं और one of the official language है फ्रेंच कनाडा की भी। ऐसी जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस या ऐसी इन्फॉर्मेशन वो ही दे सकते हैं जो प्रैक्टिकली इन कंट्रीज़ के साथ, इन कंट्रीज़ को अच्छी तरह पिछले लॉन्ग समय से डील कर रहे हैं। हमारे पास ऐसी क्वेरीज आती हैं, क्वेरीज आने के कारण फिर हमारा दिल करता है कि हम मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट बताएं सामने वाले को, इंस्टेड ऑफ जो अभी अर्मीनिया जैसे, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान जैसी कंट्रीज़ में जाकर फंस जाते हैं, अर्मीनिया, जॉर्जिया ऐसी छोटी छोटी कंट्रीज़ में जाकर अपनी MBBS इनकम्प्लीट हो जाती है। जो बच्चे जो यूक्रेन से सफ़र होकर आए हैं, जहाँ तीन तीन चार चार हज़ार यूरो की फ़ीस थी, वहाँ पर आगे उनके लिए ट्रांसफ़र के कोई ऑप्शंस नहीं मिल पा रहे हैं। आगे अगर वो शेंगन कंट्रीज़ में ट्रांसफ़र के लिए जाते हैं तो वहाँ पर बजट दस दस हज़ार पचहत्तर पचहत्तर सौ यूरो का है, लेकिन फिर भी कहते हैं कि हमने अभी बच्चे को कुछ करना है, बजट नहीं होता, तो यहाँ पर अनदर मेडिकल प्रोग्राम में चले जाए जो इकोनॉमिकल है, एटलीस्ट आपके बच्चे का कैरियर बच सके। ऐसे ऐसे ऑप्शंस हैं हमारे पास। इवन अगर आपके पास MBBS कर ली है, ना ही उस कंट्री का लाइसेंस है जहाँ से MBBS की है, ना ही इंडिया का है, फिर भी कोई ऑप्शन ढूंढ रहे हैं तो वो भी Crown Immigration आपको प्रोवाइड करती है। अभी हम क्रोएशिया के ऊपर आते हैं। क्रोएशिया में हमारे पास तीन चार यूनिवर्सिटीज़ है, यहाँ पर हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स का admission, public university, renowned university है, इवन व्हाट्सएवर यूनिवर्सिटीज़ में हम जब भी आपकी एप्लीकेशन डालते हैं, at least take the review of that university by putting in the Google, तो आपको रिव्यू के बारे में पता चल जाएगा कि वो कहाँ पर स्टैंड करती है, कितनी पुरानी है, व्हाट्सएवर उसके क्रेडेंशियल है। आप जो यूनिवर्सिटीज़ में कहेंगे हम उस उस यूनिवर्सिटी के अंदर आपका एडमिशन डालेंगे, बट इसके अंदर इंटेरोगेशन है कि जो उसके रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल आपको करनी पड़ेगी, उसके परसेंटेज, उनका एंट्रेंस एग्ज़ाम व्हाट्सएवर है, वीज़ा में अप्लाई करने में हमारी हेल्प रहेगी। तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पर इंडियन मेस मिलेंगी जाकर, खाने में प्रॉब्लम आएगी वहाँ जाने के बाद, क्योंकि यूक्रेन जैसी, रशिया जैसी कंट्री में इंडियन ने ही अपनी मेसें बनाई हुई हैं, नब्बे परसेंट ही इंडियन स्टूडेंट जाते हैं, तो लोगों ने, एजेंटों ने वहाँ जाके भी अपनी मेसें, पर यहाँ पर selective student world wide country से जाते हैं। तो हमारे पास क्रोएशिया के अंदर तीन चार यूनिवर्सिटीज़ है जहाँ पर हम आपका एडमिशन्स ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं, बट उनका जो सबसे पहले हम ये चेक करते हैं कि उनके पास सीट्स कितनी हैं, और किसी यूनिवर्सिटी के पास इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की पचास सीट हैं, किसी के पास साठ है, इतनी इतनी सीट्स हैं। एंट्रेंस के लिए सबसे पहले आपके परसेंटेज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके परसेंटेज मोर देन 65% होने चाहिए, पचास परसेंट वाले को नहीं मिल पाएगा, he is not eligible to sit in that exam. और उन्होंने क्या कहा है, अगर आपके पास सैट है, अगर सैट किया है, जहाँ एम कैट का एग्ज़ाम या बी मैट का exam, M CAT B MAT का एग्ज़ाम्स यूके के लिए चलते हैं, जिन बच्चों ने यूके में अपनी MBBS करनी होती है। अगर आपका ड्रीम यूके का आ, था लेकिन आप B MAT UCAT exam clear नहीं कर पाए, जहां आप कट ऑफ में नहीं आ पाए यूके की यूनिवर्सिटीज़ में, फिर भी आप यूके के पैरेलल का कुछ चाहते हैं तो आपके लिए Croatia is the best option है, वहाँ से आप कर सकते हैं। तो सैट हो गया, यूकैट, बी मैट हो गया, ये एग्ज़ाम्स आपको क्लियर करने पड़ेंगे तीनों में से किसी। इसी तरीके से अगर आपकी बीएससी, आपने बीएससी ऑलरेडी नेचुरल साइंसेज से की हुई है तो आप उनका जो एंट्रेंस एग्जाम है वो एग्जम्प्टेड है। कट ऑफ किस वे से बनता है, आपके टेंथ ट्वेल्थ के बायो केमिस्ट्री और फिजिक्स के नंबर चेक किए जाते हैं, उसके according they are making the cut off. उसके बाद जो एंट्रेंस एग्जाम लिया जाता है, चाहे बी मैट है, चाहे यू कैट है, चाहे वो सेट का एग्जाम है, चाहे वो आपने बीएससी नेचुरल साइंसेज में की हुई है, उसके अंदर जो आपके परसेंटेज है उसके बाद they are making the cut off की आपको यहाँ पर प्लेसमेंट मिल सकती है जहाँ आप वेटिंग के अंदर हैं। उसके बाद ही आपको जाकर वो MBBS में एडमिशन मिलेगी। सिक्स ईयर की डिग्री है, वहाँ पर एक साल की इंटर्नशिप भी इंक्लूड है, इंटर्नशिप भी प्रोवाइड की जाती है। अगर आपने वहाँ का लोकल लाइसेंस लेना है, जितनी भी मैं शेंगन या यूरोपियन कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस करता हूँ, language the main hurdle, whatsoever country से अगर आपने MBBS करनी है, वहाँ पर इंटर्नशिप भी करनी है, वहाँ का लोकल लाइसेंस भी लेना है, तो आपको बी टू लेवल तक उन कंट्रीज़ की रिस्पेक्टिव लैंग्वेज को क्लियर भी करना पड़ेगा। रोमानिया में है तो रोमानियन लैंग्वेज, बुल्गारिया में है तो बुल्गारियन लैंग्वेज। अगर वहाँ से आपने फ्रांस में, जर्मनी में जाकर शिफ्ट होना है तो आपको फ्रांस और जर्मनी की एटलीस्ट सी वन लेवल तक के लैंग्वेज टेस्ट क्लियर करने पड़ेंगे। उसके बाद you can directly practice as a doctor. तो ये मैंने सारे बता दिए हैं, लेकिन इसके अंदर फ़ीस के बारे में फिर डिस्कस कर दूँ। पचासी सौ euro, eight thousand five hundred euro per year की फ़ीस है। अप्लाई करना है सितंबर इनटेक के लिए, पोर्टल ऑलरेडी ओपन है। इमीडिएटली Crown Immigration से कॉन्टैक्ट करें। Crown Immigration आपको बेस्ट से बेस्ट गाइड कर सकती है। हम नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज़ में, नंबर ऑफ कंट्रीज़ में we are putting your applications, जहाँ पर आपका एडमिशन आ जाए। डॉक्टर बनना है, अच्छी कंट्रीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो Crown Immigration की गाइडेंस ज़रूर लें, या Crown Immigration के YouTube चैनल पर जाकर हमारी MBBS से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो उनको देखकर भी अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं। Crown Immigration कम से कम साठ कंट्रीज़ को डील करता है, जहां पर हम बच्चों को MBBS के ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकते हैं। आपका बजट देखने के बाद, आपके परसेंटेज चेक करने के बाद वी कैन सजेस्ट कि आप चाहते कि आपका ड्रीम क्या है, कि आपको क्या करना चाहिए। तो अभी मैं इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो डेली अपने Social Media पर डालता हूं, और आप चाहते हैं व्हाट्सएप पर वीडियो मैं अपने Social Media पर डालूँ, उसके सबसे पहले आप तक आए, तो आपको हमारे जितने भी Social Media को इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना। Thank you.